अलो क्रेंट्स, बेडा नम अर्षना है और आज मैं अंकुरित काले चने की घूगनी बनाने वाली हूँ, घूगनी का मतलब होता है चाट या एक तरह की चाट की रेस्पी है, मैंने पहले भी एक चाट की रेस्पी बनाया हुआ, आपके लिए यह दूसरी रेस्पी है और जोट कर ले इसके इंग्रेडियेंट्स, यहां मैंने 100 ग्राम करिब अंकुरित चना ले लिया है, 50 ग्राम प्यास काट लिया बारिक हरी मिट्स, इतने से सामगरी में दो लोगों के लिए चाट बन जाएगा, एक टमाटर, एक चौथाए चमच अना मसाला, एक चौथाए च 4-5 चमच सर्सोगा तेल डाले और इसमें डाले एक चौथाए चमच जीरा, जीरा पक चुका है, तेजपता डाल दे, तेजपता भी लगवग पक चुका है, यह मसालेदार भूगनी है, चाट है, इसमें अगली रेस्पी फोड़ा कम मसाले में बना रही हूं, जो पसंद हो आप उस रेस्पी को फॉलो कोड़े या फिर दोनु रेस्पी को फॉलो कोड़े, प्याज डाले, प्याज डाले, प्याज प्राइब हो चुका है, अब दालेगे मसाल, अल्दी, तन्या लालविट सर्कुष डाले, साथ के टमाटर, और थोड़ा से नमत नमत के बन मसाला के मसाला फ्राइब हो चुका है अब यह चला डालें तो तोड़ा नमात और डालें चला के इसाफ से नमात डालें अब इसको अच्छे से बिता करें एक चौठाइक पानी डालें दो मिनट करीब ढख कर पताएंगे बीच बीच में चाहते रहेंगे गैस का फ्लेम लो रखें एक बार चला कर देखें पानी इसका काफी सूप गया है लेकि फोड़ा बहुत अभी और है इसमें तो इसको हम अभी दिमी आज बन के एक मिनट और बटाएंगे इसके साड़े पानी सूप चुप चुप चूप लगा है यह गूगनी अब तयार हो चुका है चाट तयार हो चुका है अब अब भी सुग आस ओफ करेंगे और हडा दनिया हैडिवेर्च टीबू के साथ साथ करेंगे गार्णिश करेंगे इसी तरह से मेरे साड़े वीडियो देखते रहे है लाइक सब्सक्राइब और शेर करते रहे है थैंक्यू सू मज्च